Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। JOB APPLICATION, कई जगह जब आपको JOB APPLICATION फिल करनी होती है उसमें एक या दो कॉलम होते हैं कि गिव REFERENCES. तो आपका वहाँ पर सवाल होता है कि REFERENCES में क्या लिखना है, या हो सकता है आपको थोड़ी बहुत नॉलेज है कि REFERENCES में क्या लिखना है, नहीं लिखना है। तो इस वीडियो में जिनको बिल्कुल नहीं पता कि REFERENCES में क्या लिखा जाता है, या आपको पता भी है कि REFERENCES में क्या लिखा जाता है, लेकिन इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए, किन चीज़ों के लिए आपको बहुत केयरफुल रहना चाहिए जब आप REFERENCES दे रहे हों, और REFERENCES क्या होते हैं, किस तरीके से दिए जाते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये वीडियो मैंने अभी खास आपके लिए बनाया है, इसे मैंने अपने ब्लॉग पर भी ये किया, अपडेट किया है। चलिए आगे देखते हैं डिटेल्स। तो ये मेरी ब्लॉग है, इस पर मैंने अपडेट की हुई है। जब भी आपको वापस से ज़रूरत होती है तो आप मेरे ब्लॉग पर भी चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले आ गई क्वेरी की what is, इसको हम रीड मोर कर देते हैं। जैसे आपको आएगा तो आप रीड मोर करके इसको पूरा पढ़ सकते हैं। तो REFERENCE IN JOB APPLICATION करके मैंने ब्लॉग पर अपडेट किया हुआ है। तो रेफरेंस क्या है और क्या-क्या पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं वो सारे इंग्लिश में भी मैंने लिख दिए हैं और हिंदी में भी। तो अब, अब अगर आप इंग्लिश में समझना चाहते हैं तो वो भी है, हिंदी में अगर आप समझना चाहते हैं तो वो भी मैंने दोनों भाषा में अपडेट कर, दोनों लैंग्वेजेस में मैंने अपडेट कर दी है। तो सबसे पहले समझते हैं what is REFERENCE IN JOB APPLICATION। तो REFERENCES are people who can talk about your qualification, work experience, work habit, overall behavior and skill. हम आगे ये भी देखेंगे कि किनके किनके नाम आप दे सकते हैं। तो वो लोग होते हैं REFERENCES में, उन लोगों के नाम और कॉन्टैक्ट नंबर दिए जाते हैं जो आपसे, आपके बारे में पूछे गए प्रश्न, जैसे कि आपका व्यवहार, आपके क्या गुण हैं, स्किल्स हैं, आपकी पढ़ाई, आपकी योग्यता क्या है, आपका वर्क एक्सपीरियंस क्या है, इन सब के बारे में सही और सटीक जानकारी दे सके, वैसे लोगों के नाम REFERENCES में दिए जाते हैं। क्योंकि जब आप कहीं APPLICATION कर रहे हैं और REFERENCES मांगा जा रहा है, इसका मतलब है कि उन लोगों से आपके बारे में पूछा जा सकता है कि आपकी पढ़ाई कैसी है, आपका व्यवहार कैसा है, आप में क्या स्किल्स हैं, आपकी, आ, क्वालिटीज़ क्या हैं। तो इस तरीके से REFERENCES में उन लोगों के नाम देने हैं जो आपके बारे में बात कर सकते हैं, जो आपके बारे में जानते हैं। अब for REFERENCES it is good to choose people who can speak और राइट। कई बार उनको ईमेल जाता है कि आप लिख कर दे दें इस व्यक्ति के बारे में, तो REFERENCES को, तो वो आपके बारे में बोल सकते हैं या लिख सके। ऐसे लोग जो आपके बारे में बता सके या लिख कर दे सके, अच्छी बात है। Favourably about you and your work, this will improve chances of getting the job. तो REFERENCES में उन्हीं लोगों के नाम दें जो आपके बारे में अच्छी बातें लिख सकें और अच्छी बातें बता सकें, इससे आपके जॉब के मिलने की चांसेस बढ़ जाते हैं।
Important क्या बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि choose your reference very carefully. Reference का चुनाव बहुत ही सतर्कता से करें। Choose someone as a reference if you are on good terms with the individual and feel confident that the person will provide a positive reference. तो पॉजिटिव रिस्पॉन्स आपके बारे में देगा। ऐसे व्यक्ति का नाम रेफरेंसेस में दें जिनसे आपके अच्छे संबंध हो और आप बिल्कुल निश्चिंत हैं कि वो आपके बारे में पूछे जाने पर बिल्कुल सही और अच्छी बात ही बताएँगे। कोई भी नेगेटिव बात अगर आपके बारे में कोई व्यक्ति बताने जा रहा है तो ऐसे लोगों का नाम आप रेफरेंस में नहीं जा डालें। मतलब आपके अच्छे टर्म्स होने चाहिए, उन्हीं लोगों के नाम आप रेफरेंस में दे सकते हैं। तो सीधी सी बात है, उन लोगों के नाम आप डालें जो आपके बारे में अच्छे से जानते हैं, अच्छी तरीके से बता सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि बिल्कुल आप श्योर हैं कि ये अच्छी बात ही बताने वाले, कोई भी नेगेटिव चीज़ आपके बारे में नहीं बोलने वाले। अब इनमें से कौन-कौन से लोग हैं जिनके बारे में, जिनको आप रेफरेंस के तौर पे दे सकते हैं। जैसे आप जानते हैं कि कोई टीचर आपके बारे में बहुत अच्छा सोचते हैं तो उन टीचर का नाम डाल सकते हैं या प्रोफेसर का नाम आप दे सकते हैं जो आपको अच्छे तरीके से जानते हैं और आपके बारे में कि ये अच्छा स्टूडेंट था, हमारे टाइम में बहुत अच्छा परफॉर्म करता था, इसकी पढ़ाई अच्छी थी, बिहेवियर अच्छा, क्योंकि टीचर सबसे सही व्यक्ति होते हैं जो आपके बारे में सब कुछ जानते हैं, क्योंकि वो आपको आठ घंटे तक ऑब्जर्व कर रहे होते हैं क्लासरूम में। तो प्रोफेसर टीचर अगर कोई अच्छे हों जो आपके बारे में अच्छी बात बता सके तो बेस्ट है। कोई कलीग है, आपके साथ किसी ने काम किया और बहुत अच्छे दोस्त बन गए आपके काम करते वक्त और वो आपके बारे में अच्छा ही बताने वाले हैं, तो वो भी आपके बारे में ओवरऑल बिहेवियर, आपकी, आपका काम, आपकी पढ़ाई सब कुछ बता सकते हैं। तो वो कलीग या जो जॉब में फ्रेंड है उनका नाम, कोई क्लाइंट है या वेंडर है, कोई फॉर्मर एम्प्लॉयर है। अब आपने कहीं ऑलरेडी नौकरी की है और छोड़ दी है किसी अच्छे रीज़न से, तो कभी-कभी एम्प्लॉयर भी आपके बारे में बहुत अच्छा जानते हैं, सोचते हैं, तो आप एम्प्लॉयर का नाम अगर वो आपके बारे में अच्छा बोलने जा रहे हैं तो पुराना आपने कहीं काम किया उनका नाम भी आप दे सकते हैं। कोई फ्रेंड है जो ऐसे ही आपको कभी आप कभी ट्रेन में सफ़र कर रहे थे या कहीं पर आपने कुछ ऐसा काम किया, इवेंट किया, प्रोग्राम किया, वहाँ आपसे दोस्ती हो गई, तो वो भी बहुत अच्छे दोस्त बन गए, तो उनका नाम भी आप दे सकते हैं। तो ये सारे यहाँ पर। अब एक और चीज़ खास बात है ध्यान देने लायक, आप ये सब आराम से मेरे ब्लॉग पे भी जाके पढ़ सकते हैं। मैं ब्लॉग की लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ, आप आराम से भी बैठ के इसे समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं। अब एक चीज़ और ध्यान देनी है कि आप किसी का भी नाम और कॉन्टैक्ट नंबर ऐसे ही शेयर ना कर दें। रेफरेंस के तौर पे अगर सपोज़ आप दे रहे हैं अपने किसी टीचर का नाम या आप किसी फ्रेंड का नाम, तो बाद में ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो रेफरेंस व्यक्ति ने बोलना चाहिए कि आपने कैसे शेयर कर दिया मेरा नाम या कॉन्टैक्ट डिटेल किसी और के साथ। तो उस व्यक्ति से आप ज़रूर परमिशन ले लें या बात कर लें या पूछ लें कि मैं आपका नाम ओके है, कि मैं आपका नाम और एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर जो भी है आपका शॉर्ट एड्रेस मैं एज अ रेफरेंस दे सकता हूँ क्या। तो पहले आप उनसे ज़रूर परमिशन ले लें, नहीं तो क्या हो जाएगा, आपने सोचा कि वो अच्छा फ्रेंड है, नाम दे दिया और बाद में उसकी वजह से कोई इश्यूज नहीं होने चाहिए। इसलिए आप जिनका नाम रेफरेंस के तौर पे दे रहे हैं उनको भी ज़रूर पूछ लें एक बार कि मैं आपका नाम दे रहा हूँ, is it okay for you.
तो इस तरीके से। अभी आप मेरे ब्लॉग पर भी जाके पढ़ सकते हैं, मैं ब्लॉग की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसी तरीके की कोई और भी आप ऐसे जनरल चीज़ों पर चाहते हैं कि मैं वीडियोस बनाऊं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखें, मुझे आइडियाज़ मिलते हैं, मुझे अच्छा भी लगता है इन चीज़ों पर रिसर्च करना और आपके लिए छोटे छोटे ब्लॉग्स बनाना, जो आपके लिए लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म या आपके फ्रेंड्स के लिए, आपके फैमिली मेम्बर्स के लिए यूज़फुल हो, तो वैसी वीडियोज़ बनाना मुझे बहुत अच्छा भी लगता है। इसे आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर सकते हैं, मुझे मोटिवेशन मिलती है। लाइक they दें वीडियो को अगर अच्छा लगा हो। Best wishes, thank you very much.